नमस्कार, आप देख रहे हैं लाइव हिंदुस्तान और मैं हूं आपके साथ मयंक गौड़। आपने फर्जी डॉक्टर, फर्जी शिक्षक, फर्जी पुलिस वाले और यहां तक कि फर्जी आईपीएस अधिकारियों की किस्से या खबरें भी सुनी होंगी। कई बार ऐसा होता है कि सरकारी सेवाओं में कोई शख्स फर्जी डिग्री या फिर किसी न किसी अन्य तरह के फर्जीवाड़े के जरिए आता है और सालों तक अपनी सेवाएं देता है। इसके बाद पुलिस उसका भंडाफोड़ भी करती है। लेकिन गुजरात के गांधीनगर में कुछ ऐसा हो गया जिसे सुनकर, जिसे देखकर पुलिस भी हैरान रह गई। दरअसल गांधीनगर में एक शख्स जिसका नाम सैमुअल मॉरिस सैमुअल क्रिश्चियन है, वो शख्स पांच सालों से फर्जी कोर्ट चला रहा था। जी हाँ, उसने अपने एक ऑफिस को फर्जी कोर्ट के रूप में तब्दील किया था और यहां पर बाकायदा वो सुनवाई करता था और खुद जज बनकर जमीन अधिग्रहण के जो मामले हैं उनको खासतौर पर देखता था और उसके जरिए अपने नाम पर कई जमीनें जो है उसने अब तक कब्जे में की थी। यानी कि कई जमीनों पर उसने सरकारी नोटिसों के जरिए खुद जो है वो फर्जी नोटिस देता था और उसके बाद सरकारी भूमि पर उसने जमीन भी अधिग्रहण की और इस तरह से उसने जो कई एकड़ की जमीन है, अरबों रुपए की जमीन अपने कब्जे में ली। लेकिन अब इस मामले का भंडाफोड़ हो गया है। आप मेरे पीछे स्क्रीन पर देख सकते हैं कि ये जो शख्स है इसका नाम है मॉरिस सैमुअल क्रिश्चियन, जिसको कि अब पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है और पुलिस ने जब इसे पकड़ा, जज ने फिलहाल इस मामले में कार्रवाई की, अग्रिम कार्रवाई की आदेश दिए हैं। लेकिन सबसे पहले बताते हैं कि असल में ये पूरा मामला कैसे सामने आया और मॉरिस सैमुअल क्रिश्चियन अपने पूरे काम को अंजाम कैसे देता था। मॉरिस सैमुअल क्रिश्चियन खासतौर पर उन लोगों को शिकार बनाता था जिनके की सिविल कोर्ट में मामले कई सालों से लंबित पड़े होते थे, खासतौर पर जमीन जायदाद से जुड़े हुए मामले। जब उन मामलों को लेकर के वो क्लाइंट्स को जो है वो भरोसा दिलाता था और ये बताता था कि वो कोर्ट के द्वारा नियुक्त किया गया एक मध्यस्थ है, और उसके बाद वो अपने ऑफिस में ले जाता था जहां पर उसके साथ ही बाकायदा उसका साथ देते हुए वकील और एक तरह से पूरी जो Court Room की जो कार्रवाई होती है उसको दिखाते थे ताकि जो क्लाइंट है उसको भरोसा हो सके, मुवक्किल को भरोसा हो सके, और इसके जरिए वो सुनवाई करता था, कई ऑर्डर भी पास करता था। पुलिस के मुताबिक ये लगभग पिछले पांच सालों से इस तरह का काम कर रहा था, लेकिन इसका जो भंडाफोड़ है वो तब हुआ 2019 में उसने एक ऑर्डर पास किया। अब उसे पता नहीं था कि ये मामला जिला कलेक्टर से जुड़ा हुआ है। जिला कलेक्टर से जब ये मामला उसके बाद कोर्ट में पहुंचा, सिविल कोर्ट में उसने अपना एक फर्जी आदेश भी जारी किया और इसके जरिए उसने एक अपील की कि सरकारी जो जमीन है वो उसके नाम कर दी जाए। इसके बाद जो कोर्ट के रजिस्ट्रार हैं उन्होंने उनको इस मामले में शक हुआ और फिर उन्होंने इस मामले में पुलिस में कार्रवाई की। बताया जा रहा है कि करंज थाने में ये शिकायत दर्ज की गई। पुलिस ने जब कार्रवाई की, पुलिस ने जब शुरुआती जांच की तो पुलिस के भी होश फाख्ता हो गए और एक तरह से जो फर्जी जज है वो पकड़ा गया। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि ये उसका एक Court Room है जहां पर वो बैठता था। ये जो है मॉरिस सैमुअल क्रिश्चियन है जो बाकायदा सुनवाई करता था और आदेश भी पारित करता था और जो उसने एक तरह से ये पहन रखा है, इसमें पीएचडी इन लॉ लिखा है। पुलिस ने उसे गिरफ्तार किया है और जब गिरफ्तार करने के बाद भी आप देख सकते हैं कि फर्जी जज साहब ऐसे चल रहे हैं जैसे कि पुलिस वाले उनके कोई साथी हो, सहकर्मी हो। तो इस तरह से पुलिस जो है मामले में जांच कर रही है और इस पूरे घटनाक्रम का भंडाफोड़ हो चुका है। क्या कुछ कहना चाहेंगे आप इस खबर पर, हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताएं। और अगर आप लाइव हिंदुस्तान पर नए हैं तो ऐसी ही रोमांचक खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए लाइव हिंदुस्तान। नमस्कार।